Hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग गाइस? आई होप आप सभी लोग अच्छे अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस आज मैं आपके लिए रीडिंग लेके आ गई हूँ। गाइस जिनका भी Mulank 5 है, ओके, मींस 5 14 23 तारीख को आपका जन्मदिन होता है, मींस आपकी बर्थ डेट है 5 14 23, तो आपका Mulank 5 होगा। ओके, सो देख लेते हैं आपके लिए 3 मंथ्स कैसे रहेंगे। ओके, 15 अगस्त से लेके 15 नवंबर तक। ओके, सो ये 3 मंथ्स बनेंगे। 15 अगस्त से लेके 15 सितंबर तक एक मंथ माना जाएगा। ओके, 15 सितंबर से 15 अक्टूबर तक सेकेंड मंथ एंड 15 अक्टूबर से 15 नवंबर तक थर्ड मंथ होगा। ठीक है, ये 3 महीने इसके अंदर आ जाएंगे। तो यस, देख लेते हैं क्या आपकी लाइफ में होने वाला है, क्या आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो आने वाला समय आपके लिए लेके आ रहा है। ओके, सबसे पहले हम टैरो के थ्रू देखेंगे। ओके, सो आई थिंक मैंने फर्स्ट Mulank का तो डाल दिया था कल, है ना। एंड अभी गाइज मैं ऐसा नहीं है कि लाइन वाइज चलूँगी 2 3 4 5 9, जो मेरा मन आ रहा है तो 9 Mulank हैं, है ना। सो 9 के 9 Mulank मुझे करने हैं। सो यस, देखेंगे आपके लिए क्या एनर्जीज आएंगी। सो आज हमने 5 Mulank को चूज़ किया है। सो देख लेते हैं टैरो के थ्रू आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं, आपके 3 मंथ्स कैसे रहने वाले हैं 5 Mulank वालों के लिए। सो द हैंगमैन की एनर्जीज हैं, पहला ही कार्ड 5 Mulank के लिए। Okay, so 6 of swords card की एनर्जीज है। ओके जी, एस ऑफ स्वॉर्ड्स, ठीक है। फोर्थ कार्ड है यहाँ पे daughter of swords, means page of swords की एनर्जीज है यहाँ पे। बॉटम ऑफ डेक है 6 ऑफ पेंटिकल्स, मिडिल एनर्जीज है mother of pentacles. Amazing energies are here. Okay, so पहले तो आपको मैं बता दूं 3 कार्ड्स तो स्वॉर्ड्स के आए हैं, मींस आपके लिए जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस इंपॉर्टेंट राशियां हो सकती हैं। ओके, एंड ऑल्सो गाइज आपके लिए हैंगमैन एक ही जस्ट यहाँ पे मेजर अरकाना है, तो ऑफकोर्स हैंगमैन पाइसेस साइन को शो करता है। आपके लिए टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न राशि भी इंपॉर्टेंट हो सकती है। ओके, सो यहाँ पे क्या होने वाला है आपकी ज़िंदगी में? सबसे पहले तो 6 6 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। ओके, 6 6 की एनर्जीज आपके लिए इंपॉर्टेंट होती हैं। 6th मंथ, 6th डेट, 6 नंबर आपका Mulank हो सकता है। सो ऑफ कोर्स, है ना, सो ये एनर्जीज हो सकती हैं आपके लिए। सो, या फिर आपके लिए 6 नंबर के Mulank का कोई पर्सन इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो, यहाँ पे गाइस जो मुझे दिख रहा है, कहीं ना कहीं आप स्टक हो किसी सिचुएशन में, अगर इन next 3 months में आप वो स्टकनेस से बाहर आ जाओगे। इन next 3 months में आपकी अगर कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी नहीं थी तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी हो जाएंगी, आप बातचीत करने का ढंग सीख रहे हो, ठीक है, आने वाले 3 महीनों में।
आप क्लियर रहोगे, अपने दिमाग से क्लियर रहोगे, क्लैरिटी रहेगी आपके माइंड में कि यस आपको चाहिए क्या लाइफ से। ओके, सो यहाँ पे क्लैरिटी शो हो रही है मुझे। ओके, आप यहाँ पे, अ, न्यू बिगनिंग्स चाहते हो अपनी लाइफ में, अगर कम्युनिकेशन स्किल्स के थ्रू या फिर कम्युनिकेट करके नई शुरुआत अपनी ज़िंदगी में चाहते हो, वो यहाँ पे होता हुआ दिख रहा है। Okay, and daughter of swords कहीं ना कहीं ये शो करता है कि आपकी लाइफ में आप या फिर कोई पर्सन आपको चेक कर रहा है, ठीक है, आपके ऊपर रिसर्च कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हो क्या नहीं, मतलब आपकी चेकिंग की जा रही है, आपको स्टॉक किया जा रहा है यहाँ पे। ओके, चाहे आप किसी को कर रहे हैं या फिर कोई आपको कर रहा है यहाँ पे। ओके, सो ये एनर्जीज हैं यहाँ पे। एंड सो यहाँ पे गाइज एक और एनर्जीज है कि आप कहीं ना कहीं इक्वल गिव एंड टेक में बिलीव करते हो। ओके, और यस आपको कहा भी जा रहा है कि इक्वल गिव एंड टेक आपको दिखेगा आने वाले समय में हर एक सिचुएशन में। एंड अगर मैं यहाँ पे इन्फिनिटी की एनर्जीज मुझे यहाँ पे दिखाई जा रही है, मैंने कभी ये ऐसे कार्ड नहीं रीड किया है। ओके, बट हाँ, अगर मुझे यहाँ पे इन्फिनिटी शो हो रही है तो ऑफ कोर्स ये शो करता है कहीं ना कहीं आपकी एनर्जीज में अगर इम्बैलेंस था तो वो बैलेंस में आती हुई दिख रही हैं आपकी एनर्जीज। ओके, मीन्स आपकी ये ना यांग यहाँ पे बैलेंस में आते हुए दिख रही हैं, ठीक है। या आपको कहा जा रहा है अगर आप इम्बैलेंस फील कर रहे थे ऑफ कोर्स, ठीक है, तो ऑफ कोर्स वो आप ठीक कर पाओगे अपने अंदर। And yes, queen of pentacles की एनर्जी है, कहीं ना कहीं फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होते हुए दिख रहे हो, फाइनेंशियली स्टेबिलिटी फील हो रही है आपको आने वाले समय में। यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है ज-, अ, अगर आपके मम-, ममा है तो उनके साथ आपका बहुत अच्छा रिलेशनशिप बनने वाला है। अगर आप खुद मदर हो एक, ठीक है, तो आपका अपने बच्चों के साथ बहुत अच्छा टाइम आप बिताने वाले हो, आपका अच्छा उनके साथ मतलब होता है ना कि बॉन्ड बनता हुआ दिख रहा है। ओके, सो ये एनर्जीज दिख रही हैं। एंड मदर फिगर्स बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाली हैं। या अगर आप प्रेगनेंसी चाहते हो तो डेफिनेटली आपके लिए प्रेगनेंसी यहाँ पे दिख रही है next 3 Months में। ओके, और अगर, अ, आप, आप खुद प्रेग्नेंट नहीं हो या फिर नहीं होना चाहते हो, आप सिंगल हो, डेफिनेटली आपको कोई ना कोई न्यूज़ मिल सकती है, ठीक है। एंड यस, फाइनेंशियली यहाँ पे स्टेबिलिटी है, मनी वाइज, फाइनेंसेस वाइज यहाँ पे इक्वल गिव एंड टेक, जितना काम करोगे उतना ज़्यादा आपके पास यहाँ पे पैसा आता हुआ दिख रहा है। धन की आशंकाएँ हैं आपके लिए, ओके, कि पैसा आपकी तरफ आएगा, ठीक है। सो ये एनर्जीज हैं यहाँ पे। डोनेशंस करिए गाइस, डोनेशंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगी। सो यहाँ से जिनका भी Mulank 5 है उनके लिए देख लेते हैं और क्या एनर्जीज एक्सपेक्ट कर सकते हो आप आने वाले समय में। सो यहाँ पे आपके लिए कार्ड्स गिरे बट मैं वो उठाऊँगी नहीं because वो कार्ड्स आना तो चाहते हैं बट हाँ गिर गए, अब मैं कैसे उठाऊँ, है ना। एनीवेज, यहाँ से और क्या एनर्जीज आ रही हैं।
सो, यहाँ पे सबसे पहले तो wow, so material and spiritual prosperity card की एनर्जीज हैं एंड स्पिरिचुअल यूनियन है यहाँ पे। वाओ वाओ। सो मैं यहाँ पे आपको बता दूं, अगर आप रिलेशनशिप में हो ना गाइस, तो यहाँ पे आपके सोलमेट की एंट्री हो रही है। मतलब आपके सोलमेट के साथ आप रिलेशनशिप में हो, अगर आप सिंगल हो। अ, अगर आप सिंगल हो तो ऑफकोर्स आपकी लाइफ में कोई सोलमेट आ रहा है। अगर आप रिलेशनशिप में हो तो वो पर्सन आपका सोलमेट है, उस पर्सन के साथ आपका टेलीपैथिकली कनेक्शन है, उस पर्सन के साथ आपका फ्यूचर है, मुझे दिख रहा है। Okay, and material and spiritual prosperity की एनर्जीज यही शो करती हैं कहीं ना कहीं ये जो पर्सन है ये बहुत ज़्यादा मटीरियली एंड स्पिरिचुअली प्रोस्पेरस हैं, ठीक है। इनकी लाइफ में कोई भी इशू नहीं है इनको। सो, यहाँ बॉटम ऑफ डेक मैजिशियन कार्ड की एनर्जीज है गाइस। मैनिफेस्ट करिए, अपनी लव लाइफ को मैनिफेस्ट करना है, चाहे अपने करियर लाइफ को मैनिफेस्ट करना है, चाहे आपको कुछ भी मैनिफेस्ट करना है अपनी लाइफ में, फाइनेंशियली स्टेबिलिटी को मैनिफेस्ट करना है, पैसा मैनिफेस्ट करना है, प्रोस्पेरिटी मैनिफेस्ट करनी है, कुछ भी, चाहे शांति पीस मैनिफेस्ट करनी है, वो करिए, because यहाँ पे आपके लिए वो सब चीज़ें हैं। ओके, next 3 Months आपके लिए बहुत बेस्ट रहने वाले हैं। मीन्स अगस्त से लेकर नवंबर तक का टाइम बहुत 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 बेस्ट है love life related and financially भी। ओके, मैं यही कहूँगी आपको। 6 नंबर और 2 नंबर आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है गाइज। एंड ऑल्सो मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि कहीं ना कहीं आप अपने पार्टनर के साथ अ, कोई ना कोई पावर क्रिएट करते हुए दिख रहे हो, पता नहीं कैसे, बट हाँ ऐसा भी हो सकता है कोई बिजनेस क्रिएट कर रहे हो ना, या कोई पावरफुल थिंग आप बहुत अ-, मतलब होता है ना कि यस, अ, लाइक एनर्जीज क्रिएट कर रहे हो उनके साथ, उनका टच ही आपके साथ कुछ ना कुछ क्रिएट करेगा एनर्जीज यूनिवर्स में, ठीक है। अ, पॉजिटिव एनर्जीज का फ्लो यहाँ पे बनेगा आप दोनों में। ओके, ये एनर्जीज यहाँ पे मुझे दिख रही हैं। यहाँ पे, अ, मॉर्निंग टाइम और इवनिंग टाइम, सनराइज और सनसेट का टाइम यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके लिए। ओके, अ, मॉर्निंग और इवनिंग टाइम आप सूर्य को ज़रूर देखिएगा। ओके, आपके लिए बहुत बेस्ट रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। ओके, सो यस गाइस, आपके लिए न्यू मून और फुल मून दोनों ही एनर्जीज चेकआउट करूँगी अब मैं एक एक कार्ड से, ठीक है। सो सबसे पहले हम देख लेते हैं आपके लिए न्यू मून की क्या एनर्जीज आ रही हैं। क्या आप हर एक न्यू मून पे एक्सपेक्ट करने वाले हो इस मंथ में? गाइस 3 कार्ड्स आए हैं, नहीं लूँगी, एक ही कार्ड लेना है हमने, है ना। सो न्यू मून आपकी लाइफ में क्या एनर्जीज लेके आ रहा है आने वाले समय में? ओ my God, new moon in Aries guys, it's time to take action. Guys, जो मैंने वो एक Mulank का किया था उससे, उसमें भी देखना, उसमें न्यू मून ही आया है वहाँ पे जब मैंने न्यू मून बोला है। सो, यहाँ पे ये आपको कहा जा रहा है कि जब भी न्यू मून आएगा तो वो टाइम होगा आपको किसी सिचुएशन में एक्शन लेने के लिए। अगर कुछ न्यू स्टार्ट करना है, न्यू काम स्टार्ट करना है, तो वहाँ पे भी आपको एक्शन लेने की ज़रूरत होगी वहाँ पे, ठीक है। So it's time to take action. So यहाँ पे आपके लिए फुल मून की क्या एनर्जीज हैं?
यहाँ पे न्यू मून की energy, new start is coming. So yes, आपके लिए जो फुल मून है उस टाइम यहाँ पे तो एक्शन लेना है न्यू मून पे, फुल मून पे कोई ना कोई न्यू स्टार्ट होगा आपकी लाइफ में, कोई ना कोई न्यू स्टार्टिंग आप लोग करोगे, ठीक है। यहाँ तो एक्शन ले लिया, यहाँ पे कुछ न्यू स्टार्ट कर लोगे, ठीक है। कुछ ना कुछ नया शुरू ज़रूर आपकी ज़िंदगी में होगा जब फुल मून की एनर्जीज आएंगी। Okay, bottom of deck expect powerful change. Okay, so जो भी होगा न्यू मून चाहे फुल मून, तो आप एक्सपेक्ट करिएगा उस टाइम कि आपकी ज़िंदगी में बहुत पावरफुल चेंजेस आपको देखने को मिलने वाले हैं इस टाइम पे, ठीक है। सो यस, नाउ आपके लिए क्या गाइडेंस है लास्ट में गाइज, उससे पहले रीडिंग को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड शेयर कर सकते हो इस रीडिंग को आप अपने फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। एंड अगर आपको पर्सनल रीडिंग लेनी है ऑफकोर्स आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, ठीक है। क्या गाइडेंस है आपके लिए फुल थ्री मंथ्स के लिए? सो ये है your inner voice, the inner voice की एनर्जीज है यहाँ पे। आपका अंतर मन आपको कुछ ना कुछ बताना चाहेगा इस थ्री मंथ्स में, आपको उसको सुनना है और उसके रास्ते पे चलना है, जैसे जैसे वो कह रहे हैं वैसे वैसे करते जाना है बस आपको। Okay, thank you angels for guiding me through my inner voice, because वो आपका जो अंतर मन आपको कुछ बोल रहा है ना, वो आप मतलब होता है ना कि यस वो आपको कोई गाइड कर रहा है ऊपर से, कोई हाईएस्ट अथॉरिटी मीन्स आपकी एंजल्स, हायर रियलम जो है वो आपको गाइड कर रहा है आपके अंतर्मन के थ्रू। आपको जो बोला जा रहा है वो करते जाओ, जो आपके मन में आ रहा है ना, मतलब वो आपको यूनिवर्स गाइड कर रहे हैं, वो कर दो उसी टाइम, एक्शन लो। न्यू मून तो वैसे भी एक्शन का ही टाइम है, ठीक है। ओ my God, I think first जो मैंने एक ओ माय गॉड गाइस, भगवान शिव यहाँ पे दोनों ही रीडिंग्स में आए हैं, जिनका भी मैंने एक Mulank का भी किया और यहाँ पे भी बॉटम ऑफ डेक आ चुके हैं। सो डेफिनेटली भगवान शिव का ही टाइम चल रहा है ये, है ना, ये महीना ही सावन का महीना है। सो अभी तो ख़त्म होने में टाइम है ना, दो तीन दिन रह गए हैं। सो यहाँ पे आपको डिवाइन फादर की एनर्जीज आई हैं। सो आपके लिए डिवाइन फादर यही मैसेज देना चाहते हैं, thank you for co creating my world with me. So yes, वो आपकी लाइफ को को क्रिएट करने वाले हैं, आपकी ज़िंदगी को नए सिरे से स्टार्ट करने वाले हैं, आपकी हेल्प कर रहे हैं उस चीज़ में। अगर आप अपनी ज़िंदगी को नए तरीके से स्टार्ट करना चाहते थे, वो यहाँ पे आपके साथ है। ओके, ओम मंत्रा चैंट करो, यहाँ पे ये एनर्जीज हैं। Okay, so of course anyways guys, अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो सो लाइक दिस रीडिंग। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, bye guys.